धर्म बड़ा या इंसानियत, विवाद बड़ा या लोगों की जान। नमस्ते दोस्तों, धर्म पर कोई कुछ बोले या न बोले, दुनिया भर में धार्मिक कट्टरता का श्री गणेश हो ही जाता है। एक दूसरे पर टीका टिप्पणी की बाढ़ आ जाती है। हाल ही में भाजपा के नूपुर शर्मा के एक टीवी डिबेट के दौरान मुस्लिम समुदाय की धार्मिक भावनाओं को ठेस पहुंचाने का आरोप लगाया गया। सच में उन्होंने क्या विवादित बयान दिया था, हमें पता नहीं चल पाया है। किंतु जिस तरह दुनिया भर के मुस्लिम समुदायों की प्रक्रिया आई, उसे देखकर हैरानी अवश्य हुई है। किंतु आतंकवाद पर बहुत कम के मुंह पर विरोध के सुर नजर आते हैं। क्यों मुस्लिम बाहुल्य देशों की मदद करने के लिए कोई भी मुस्लिम देश सामने नहीं आता है? बांग्लादेश में बाढ़ से बुरा हाल, अब तक 60 लाख लोग हुए प्रभावित, मदद के लिए बुलाई गई है सेना। जिस धर्म की रक्षा के लिए हम मरने मारने को उतारू हो जाते हैं, क्या उस धर्म के भगवान, ईश्वर अल्लाह आदि ईष्ट गुरुओं के मानने वालों को हम क्यों मुसीबत में मरने के लिए छोड़ देते हैं? क्या जब हम अपने ही धर्म के लोगों के साथ अत्याचार करते हैं, उन्हें भूखों मरने या किसी आपदाओं में बेसहारा छोड़ देते हैं, क्या उस समय किसी धर्म का अपमान नहीं होता है? बांग्लादेश में भारी बारिश के कारण आई बाढ़ के चलते 19 लोगों की मौत की खबर है। यहाँ हालात इतने बिगड़ गए हैं कि सेना को मदद के लिए बुलाना पड़ा है। बाढ़ एक प्राकृतिक आपदा है, किंतु इस आपदा को भयावह बनाने में मानव का प्रमुख योगदान रहा है। अगर एक देश में बाढ़ आती है तो उसके आसपास का देश और इलाके भी प्रभावित होते हैं। हर धर्म के अबालवृद्ध लोग तड़पते हुए मरते हैं, किंतु दुर्भाग्यवश दुनिया के किसी भी कोने से धर्म विशेष के लिए भी कोई मदद आता हो। अगर धर्म को महान बनना है तो इंसानी धर्म को पहले रखो, अन्यथा किसी भी ऊंचे पद पर बैठकर सार्वजनिक रूप से इंसानियत की बातें करना बंद करो। हम सबको विश्व कल्याण के लिए समर्पित होना चाहिए। धन्यवाद।